आगे देखते हैं मित्रों, पार्ट टू। ममता ने कहा, यहाँ कौन दुर्ग है? यहीं झोपड़ी न जाओ, जो चाहे ले लो, मुझे तो अपना कर्तव्य निभाना पड़ेगा। जाओ भीतर थके हुए पथिक। पथिक यानी जो पथ काटते हैं, आगे जो मुसाफर है उसे क्या बोलते हैं? पथिक। तुम चाहे कोई भी हो, मैं तुम्हें आश्रय देती हूँ। अब अपना धर्म छोड़ दे तो क्या मैं भी छोड़ दूँ? मुगल ने चंद्रमा के मंद प्रकाश में वह महिमा, महिमामय मुखमंडल देखा। उसने मन ही मन नमस्कार किया। ममता पास ही टूटी हुई दीवारों में चली गई। भीतर थके पथिक ने झोपड़ी में विश्राम किया। प्रभाव में खड़हर की संधि से ममता ने देखा सैकड़ों अश्व अश्वारोही उस प्रांत में घुस रहे हैं। वह अपनी मूर्खता पर स्वयं को कोसने लगी। एकाएक झोपड़ी से निकलकर उस पथिक ने कहा, मिर्जा, मैं यहाँ हूँ। शब्द सुनते ही प्रसन्नता की चित्कार ध्वनि से वह प्रांत गूंज उठा। ममता अधिक भयभीत हुई। पथिक ने कहा, वह स्त्री कहाँ है? उसे खोज निकालो। ममता छिपने छिपने के लिए अधिक सचेष्ट हुई। वह मृग दाव में चली गई। दिन भर उसमें से न निकली। संध्या हो गई। वे लोग जाने लगे। ममता ने सुना, पथिक घोड़े पर सवार होते हुए कह रहा था, मिर्जा, उस स्त्री को मैं कुछ दे न सका, उसका घर बनवा देना, क्योंकि मैंने विपत्ति में यहाँ विश्राम पाया है। यह स्थान भूलना मत। इसके बाद वे वहाँ से चले गए। चौसा के मुगल पठान युद्ध को बहुत दिन बीत गए। ममता अब सत्तर वर्ष की वृद्धा वृद्धा है। एक दिन वह अपनी झोपड़ी में पड़ी थी। शीतकाल का प्रभाव था। उसका जीर्ण कंकाल खांसी से गूंज रहा था। ममता की सेवा के लिए गाँव की दो तीन स्त्रियाँ घेर घेर कर बैठी थी, क्योंकि ममता आजीवन सबके सुख दुख की सहभागिनी रही थी। ममता ने जल पीना चाहा। एक स्त्री ने सीपी से जल पिलाया। सहसा एक अश्वारोही उसी झोपड़ी के द्वार पर दिखाई पड़ा। वह अपनी धुन में कहने लगा, मिर्जा ने जो चित्र बनाकर दिया है वह तो इसी जगह का होना चाहिए। वह बुढ़िया मर गई होगी। अब किस किससे पूछूँ कि एक दिन सहज शहंशाह हुमायूं की किस छप्पर के नीचे बैठे थे। यह घटना भी तो सैतालीस वर्ष से ऊपर ही हुई। ममता ने अपने विकल कानों से सुना। उसने पास की स्त्री से कहा, उसे बुलाओ। अश्वारोही पास आया। ममता ने रुक रुक कर कहा, मैं नहीं जानती कि वह शहंशाह था या साधारण मुगल, पर एक दिन इसी झोपड़ी के नीचे वह रहा। मैंने सुना था कि वह मेरा घर बन, बनवाने की आज्ञा दे चुका था। भगवान ने सुन लिया, आज मैं इसे छोड़ जाती हूँ। अब तुम इसका मकान न बनाओ या महल, मैं अपने चिर विश्राम गृह में जाती हूँ। बुढ़िया के प्राण पखेरु उड़ गए। वह अश्वारोही अवाक खड़ा रह गया। वहाँ एक अष्टकोण मंदिर बना और उस पर शिलालेख लगाया गया। सातों देश के नरेश हुमायूं ने एक दिन यहाँ विश्राम किया था। उनके पुत्र अकबर ने उनकी स्मृति में यह विशाल गगनचुंबी मंदिर बनवाया, पर उसमें ममता का कहीं नाम न था। तो फ्रेंड्स, आज हमारा चैप्टर नंबर आठ यहाँ पे फिनिश, सॉरी चैप्टर नंबर नौ यहाँ पे फिनिश होता है ममता। तो आपको स्वाध्याय करना है और अभ्यास होमवर्क में करना है। ओके, आगे के जो प्रश्न है वो मैं आपको, जो विस्तृत प्रश्न मैं आपको पीडीएफ में भेजूंगी। ये आपको, ये प्रश्न आपको नोटबुक में नहीं लिखना है, टेक्स्ट बुक में ही लिखना है। ओके, एक निर्दयी राजा, गुलाम को दंड, गुलाम का जंगल में भाग जाना, सिंह से भेंट, सिंह के पैर से कांटा निकालना, सिंह से मित्रता, गुलाम की गिरफ्तारी, फांसी की तैयारी, उसे भूखे सिंह के सामने छोड़ना, सिंह का स्नेहपूर्ण व्यवहार, दोनों की रिहाई और सीख। तो मित्रों, ये स्टोरी है, आपको स्टोरी लिखनी है। दूसरे चित्र के आधार पर कहानी लिखिए, ये भी चित्र है, उसके आधार पर कहानी आपको लिखनी है। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा चैप्टर नंबर नौ यहाँ पे समाप्त होता है। Thank you.